हेलो एबरिवन इस लेसन में हम सिखेंगे डॉरी मॉन के मास कैसे बनाते हैं तो चलिए लेसन को शुरू करते हैं सबसे पहले हम A4 के दो पेपर ले लेंगे और इसको मैंने राउंड करने के लिए यूज किया हूँ प्लेट दोनों पेपर को हम को सीजर से काटना है एक को फोल्ड कर लेते हैं और सेंटर में एक सीधा लाइन दे लेते हैं अपने दो फिंगर की डिस्टेंस में दो आइस ड्रॉ करने हैं नोज और इसका आउटर शेप अब इसको हम सीजर से काट करते हैं अब दूसरे पेपर के ऊपर आ हम इसको ट्रेसिंग कर लेते हैं इसको भी आइस निकल देंगे ऐसे हम इसको चिपकाएंगे बाद में और यह है इसका स्माइलिंग फेस और यह विसकर्स यह टांक यहापर हाइलिट दे देंगे और यह नोज में करेंगे रेट कलर जब कलर करेंगे पहला आउट लाइन दे देंगे और फिर इसका अंदर फिल करेंगे यह माउट यह टांक में हमने तीन टोन देने हैं तोड़ से डार्क कर देते हैं और अब इसको हम sketch pencil outline दे देंगे और यह whiskers अब जो pencil का lining था उसको हम erase करतेंगे अच्छे से अब इसमें करते हैं Dorymon के blue color और यह जो line दिया था outline इसके बहारी करना है अब इस पार्ट के उपर पहले पार्ट को जोड़ना है इसी तरह और अब बनाएंगे इसका belt और घंटी बेल्ट त्यार कर लेते हैं और घंटी का drawing कर लेते हैं घंटी के drawing के लिए हम एक circle दे देते हैं फिर इसका detailing करते हैं और इसमें भी मैं यूज कर हूँ poster color yellow और इस सुखने के बाद हम sketch pen से outline कर देंगे इसको चिपका लेते हैं अब नेचे इसको paste कर देते हैं यह जो उपर के हिस्सा है इसको हम थोड़ा से काट कर लेंगे एक इंची के हिसाब से और इसको हम दुनों पार्ट को जोड देंगे इसमें तीन कट करेंगे ऐसे यह एक थोड़ा सा dimension आए अब पेपर को तीन चोटे चोटे पीस कर लेंगे और एक मोटा रसी से मास के पीछे हम पेस्ट कर देंगे और यह बनके हमारा रेडी है आई होब कि आपको यह लेसन अच्छा लगा है अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेर कॉमेंट जरूर करें और हाज जीन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दिजिए और बेल आइकन को भी दबा देजिए ताकि जब भी कोई मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले थैंक यू फो वाचिंग